नमस्कार, मैं Renu Mishra cooking with Renu में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ अपना सबसे फेवरेट मिठाई, यानी कि rabdi khoya balls. ये केवल तीन चीजों से बनता है, दूध, चीनी और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप उसकी जगह मैदा भी एक चम्मच इसमें मिला सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है ये मिठाई। सबसे पहले मैंने डेढ़ लीटर दूध को कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया है। इस डेढ़ लीटर दूध का हमें खोया बनाना है। इसे लगातार चलाते रहना है और ये जो साइड में किनारे किनारे लगा रहता है ना, उसे भी साफ करते रहना है। खोया बनाने में थोड़ा सा टाइम तो लगता है, थोड़ा पेशेंस की जरूरत होती है, लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। डेढ़ लीटर दूध का खोया बनाने में मुझे 45 से 50 मिनट लगे हैं। ये देखिए, गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब ये खोया हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसमें हम चीनी मिलाएँगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे। चीनी डालकर हम गैस को बंद करके फिर चीनी मिक्स करेंगे। अब ये देखिए, चीनी मिक्स हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकालकर साइड में रख देंगे। जिस कढ़ाई में हमने खोया बनाया था उसी में हम एक लीटर दूध फिर से डालेंगे। ये लगभग एक लीटर दूध है, इसका हमें रबड़ी बनाना है। इसे भी हम गैस पर रखकर तेज आंच पर चलाते हुए बनाएँगे। जब तक ये हमारा बन रहा है तब तक हम इस खोए में एक चम्मच कॉर्नफ्लोर मिलाकर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब तक रबड़ी बन रहा है तब तक हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए, ये रबड़ी के लिए भी दूध बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसमें हम चीनी डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
ये रबड़ी ठंडा होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और इसमें जब हम वो बॉल्स को डालेंगे और इसे फ्रिज में रखेंगे, उसके बाद ये कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा हो जाता है, इसलिए हमें इसे ज़्यादा नहीं गाढ़ा करना है। मतलब ये एक लीटर दूध का हाफ़ लीटर दूध हो जाए तो हमें गैस को बंद कर देना है। ये दूध हमारा आधा हो चुका है। अब हम इसमें बॉल्स को डालेंगे। आप बॉल अपने हिसाब से अगर आपको ज़्यादा हार्ड नहीं पसंद है तो जब खोया थोड़ा गीला रहता है उसी समय उसमें चीनी और कॉर्नफ्लोर मिलाकर बॉल्स बना सकते हैं। वैसे ये हार्ड वाला भी बहुत टेस्टी लगता है। आप ज़रूर ट्राई करें ये मिठाई, बहुत पसंद आएगा आपको। अब बॉल्स हमने डाल दिया है, इसे एक उबाल आने तक चलाएँगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब तैयार हो चुका है। इसे हम प्लेट में निकाल के इसे फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तैयार हो गया ये मेरा फेवरेट मिठाई। आप भी ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको बहुत पसंद।
मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। और हाँ, मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you, bye bye.